नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं BHU PATHSHALA, आपसे का बहुत बहुत स्वागत है। फाइनली आप लोग के बेसब्री का बांध जो टूटने वाला था वो नहीं टूटेगा। आप लोग के इंतजार की घड़ी पूरी होती है। CUET UG का रिजल्ट 10 बजे आना था, नहीं आया। 2 बजे आना था, फिर नहीं आया। लेकिन उसी के लगभग 45 मिनट बाद यानी 3 बजे के पहले रात में, आज रात में जब वीडियोज आ रहा है थोड़ी देर पहले आपका रिजल्ट अनाउंस्ड हो गया। बहुत सारे बच्चे तो अपना रिजल्ट तुरंत इमीडिएटली चेक कर लिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कंटिन्यूअस लाइफ से जुड़े हुए थे, अलग-अलग यूट्यूब चैनल्स को देख रहे थे। भाई वो लोग बेचैन थे, पैनिक थे, उनको अपना रिजल्ट देखना था, उन लोगों ने देख लिया। अब जिन्होंने नहीं देखा है उनको मैं कुछ बातें समझा रहा हूं, और जिन्होंने देख लिया है वो भी मेरी बातों को ध्यान से सुनो, क्योंकि रिजल्ट के बाद बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आपको समझनी है समझ और देखनी है। सबसे पहले जिन्होंने अपने रिजल्ट नहीं चेक किए हैं वो जाके चेक करें। उसका जो प्रोसीजर है वो है C U T dot Samarth dot A C dot in, जहां से आपने फॉर्म फिलअप किया था, जहां से आपने एडमिट कार्ड डाउनलोड किया था, जस्ट उसी के नीचे आप देखो वहां पे आपका स्कोर कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन आ रहा है, जिसमें आप एक बार प्रोसेस फिर से समझा रहा हूँ। गूगल पे जाना है, ऑफिशियल वेबसाइट यानी C U T Samarth dot A C dot in पे जाना है, वहां पे एप्लीकेशन नंबर CUET का डालना है, पासवर्ड डालना है, फिर कैप्चा कोड डालना है। जैसे इंटर मारोगे तुरंत नीचे आपका स्कोर कार्ड आ जाएगा, उसको डाउनलोड करना है। उसमें देखोगे बड़ा ही प्यारा सा आपका नाम होगा, आपकी अच्छी तस्वीर होगी। उसके ही नीचे आप देखोगे आपका पूरा परसेंटाइल और मार्क्स दोनों मेंशन है, परसेंटाइल और मार्क्स दोनों मेंशन है। परसेंटाइल 100 में काउंट किया गया है, मार्क्स एज इट इज जो आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस थे उसके बेसिस पे काउंट किए गए हैं। परसेंटाइल की वैल्यू बहुत अच्छी देखने में लगेगी, यानी बहुत सा एट, एट पॉइंट, अ, एटी एट नजर आ सकता है, 92, इवन बहुत सारे लोगों के 98 टेंस टू 100 ऐसा कुछ होने वाला है। तो ऐसे में आप लोग हमेशा इस चीज़ को समझने की कोशिश करो कि परसेंटाइल से एडमिशन कैसे होता है। तो इसका जो वीडियो है वो नेक्स्ट में लाने वाला हूं। अभी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक।